जय हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं ONGC Apprentice भर्ती 2020 सैलरी के बारे में, या फिर कह लीजिए कि आपको अप्रेंटिस के पद पर कितना स्टाइपेंड पर मंथ दिया जाएगा इस बारे में। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। और जितनी भी जानकारी यहाँ पर आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है ये आपको फैक्ट के साथ मिलने वाली है। ऐसा नहीं है कि जैसा आपने अन्य वीडियो में देखा होगा उन्होंने अपनी तरफ से एक रैंडम अमाउंट आपको बताया है कि हाँ आपको इतना अमाउंट पर मंथ स्टाइपेंड के रूप पर दिया जाएगा, बट यहाँ पर आपको जानकारी एग्जैक्ट मिलेगी जो कि ऑफिशियल है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। अगर जानकारी पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसके अलावा अगर आपको कोई और सवाल है सैलरी के अलावा जो कि आपको परेशान कर रहा है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके इसी वीडियो में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर आ जाएगी। अब चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपकी भर्ती निकाली गई है चार हज़ार एक सौ बयासी पदों पर, जो कि उनतीस जुलाई 2020 को अनाउंस की गई है। इसमें यहाँ पर दोस्तों आपको अन्य सभी जानकारी दी गई है, बट जब बात आती है स्टाइपेंड की तो आपको इन्होंने एक लाइन के अंदर बताया है कि आपको कितना स्टाइपेंड दिया जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से आपको एक बार रीड करके दिखाता हूँ। यहाँ पर डी पॉइंट में स्टाइपेंड में बोला गया है, The apprentices are eligible for monthly stipend as per Apprentice Act 1961, Apprenticeship Rules 1992 as amended from to time during their engagement period. तो यहाँ पर आपको इन रूल्स के अकॉर्डिंग जो एक स्टाइपेंड है वो दिया जाएगा, बट इन रूल्स के अंदर कितना स्टाइपेंड आता है तो आपको कितना दिया जाएगा, तो यही जानकारी है आपकी स्टाइपेंड के बारे में। तो मैंने यहाँ पर दोनों रूल्स ओपन कर लिए हैं, इनकी पीडीएफ फाइल मैंने खोज निकाली है आपके लिए ताकि आपको डिटेल में समझा सकूँ। तो यहाँ पर दोस्तों पहले आपके सामने जो अभी आप जानकारी चेक कर पा रहे हो ये है आपका अप्रेंटिसशिप रूल्स उन्नीस सौ बानवे। तो इस रूल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस हैं उनको पर मंथ चार हज़ार नौ सौ चौरासी रुपये दिए जाते हैं। Sandwich course students from degree institutes को यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपये पर मंथ दिए जाते हैं अप्रेंटिस के रूप में। टेक्नीशियन अप्रेंटिस पर आपको तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस, sandwich course students from diploma institute इनको दो हज़ार आठ सौ नब्बे और टेक्नीशियन वोकेशनल यानी कि आईटीआई अप्रेंटिस को दो हज़ार सात सौ अट्ठावन रुपये दिए जाते हैं। बट ये फाइनल अमाउंट नहीं है, ये आपके एक रूल के अकॉर्डिंग है जो कि आपका अप्रेंटिसशिप रूल्स उन्नीस सौ बानवे है। इसी के अंदर भी अभी यहाँ पर आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। अब मैं आपको नेक्स्ट पीडीएफ के ऊपर लेकर के चलता हूँ। ये है आपका एक्ट अप्रेंटिस उन्नीस सौ इकसठ, जो कि अप्रेंटिसशिप रूल्स जो आपका यहाँ पर उन्नीस सौ बानवे है, इसको अमेंडेड किया गया है दो हज़ार उन्नीस के अंदर, जिस, जिसको करने के बाद इसके अंदर वृद्धि की गई है अमाउंट में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपको क्लास, क्लास वाइज बताया जा रहा है, क्योंकि जो अप्रेंटिस की वैकेंसी निकलती है इसमें जो अनपढ़ होते हैं वो भी आवेदन कर लेते हैं और जिनके पास क्वालिफिकेशन होती है वो भी आवेदन कर लेते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर टेबल में आपको अमाउंट का अमाउंट है जो वो, वो बताया जा रहा है।
तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं आपकी टेक्नीशियन वोकेशनल यानी कि जो आपकी आईटीआई अप्रेंटिस है, तो इसमें जो आपको पर मंथ अप्रेंटिस के रूप में सैलरी दी जाएगी या फिर स्टाइपेंड दिया जाएगा वो आपकी सात हज़ार रुपये पर मंथ है। फिर आती है डिप्लोमा वाले कैंडिडेट, इनके लिए भी यहाँ पर सात से आठ हज़ार रुपये यानी कि इनको आठ हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। फिर है आपका ग्रेजुएट अप्रेंटिस और डिग्री अप्रेंटिस, जिसमें कि आपको नौ हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। अब ये सिर्फ एक अमाउंट नहीं है, आपको इन दोनों अमाउंट को काउंट करना होगा यानी कि प्लस करना होगा। एक अमाउंट तो आपका एक्ट अप्रेंटिस उन्नीस सौ इकसठ और दूसरा है आपका अप्रेंटिसशिप रूल्स उन्नीस सौ बानवे के अकॉर्डिंग। तो जैसे ही आप इन दोनों को, दोनों के अमाउंट को अपनी क्वालिफिकेशन या उस अप्रेंटिस से जोड़ोगे, जैसे कि आईटीआई अप्रेंटिस या फिर डिप्लोमा अप्रेंटिस या फिर ग्रेजुएट अप्रेंटिस, तो यहाँ पर जो अमाउंट होता है, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर आपको एक अमाउंट जोड़ के दिखाता हूँ, यह है आपका टेक्नीशियन अप्रेंटिस, जिसमें कि बेसिकली यहाँ पर आपके जो आईटीआई अप्रेंटिस है उनको काउंट किया गया है, तो इस पर आपको सात हज़ार रुपये दिए जाएंगे इस रूल्स के अकॉर्डिंग, जो कि अमेंडेड है दो हज़ार उन्नीस के बाद का। और इसमें जो यहाँ पर आपकी टेक्नीशियन अप्रेंटिस के तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस है, तो आप दोनों को प्लस कर दीजिए, तो सात और तीन कितने होते हैं दस, तो यहाँ पर आपको दस से ग्यारह हज़ार रुपये इस पोस्ट पर दिए जाएंगे। यानी कि अप्रेंटिस आईटीआई जो आईटीआई अप्रेंटिस की जो पोस्ट है इस पर आपको दस से ग्यारह हज़ार रुपये स्टाइपेंड के रूप में पर मंथ दिए जाएंगे। इसमें एक हज़ार या पाँच सौ रुपये की और वृद्धि हो सकती है, जो जो कि आपको टाइम आने पर मालूम हो जाएगा, बट एग्जैक्ट आपको साढ़े दस से लेकर के साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये ही आईटीआई अप्रेंटिस पर दिए जाएंगे इस कोर्स में सिलेक्ट हो जाने के बाद या फिर अप्रेंटिस की पोस्ट पर ज्वाइनिंग के बाद में। फिर बात करते हैं डिप्लोमा अप्रेंटिस की, तो डिप्लोमा अप्रेंटिस का आप यहाँ पर देख लीजिए आठ हज़ार रुपये है। आठ हज़ार में यहाँ पर आपको और ऐड करने होंगे, जो कि है आपके यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपये। तो आप जैसे ही इसको काउंट करोगे तो कितना होता है, आठ और तीन ग्यारह, और यहाँ पर आप ये मान के चलिए कि आपको डिप्लोमा की पोस्ट पर तेरह से चौदह हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। फिर आती है आपकी ग्रेजुएट अप्रेंटिस, जिसमें कि आपको लगभग पाँच हज़ार रुपये यहाँ पर इस रूल्स के अकॉर्डिंग, और यहाँ पर नौ हज़ार रुपये, तो नौ, नौ और पाँच चौदह, तो इसमें आपको पंद्रह हज़ार रुपये प्लस दिए जाएंगे। यानी कि जो आपकी ग्रेजुएट अप्रेंटिस की पोस्ट है इस पर आपको पंद्रह हज़ार रुपये प्लस पर मंथ स्टाइपेंड के रूप में दिए जाएंगे ONGC ITI apprentice में ज्वाइनिंग हो जाने के बाद में। तो दोस्तों I hope जो जान, जो जानकारी मैं आपको क्लियर करना चाह रहा हूँ वो आप समझ पाए होंगे, और यही एक ओरिजिनल जानकारी है, यही एक फैक्ट के साथ जानकारी जो कि मैंने आपको यहाँ पर दी है, क्योंकि इन्होंने सिर्फ आपको रूल्स के अकॉर्डिंग बताया है, तो वही रूल्स मैंने यहाँ पर खोज करके आपको एक्सप्लेन कर दी है कि क्या रूल्स है और उन, उनके अकॉर्डिंग आपको क्या सैलरी दी जाती है या फिर क्या स्टाइपेंड दिया जाता है। इस अमाउंट के अलावा आपको कुछ और नहीं दिया जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए इसी प्रकार से इसके बारे में अपडेट लेकर के आता रहूं, या जो फिर जो आपके सवाल है छोटे बड़े उनके बारे में आपको आपके जो डाउट है वो क्लियर करता रहूं, तो आप बस मुझे अपने अलग अलग कमेंट करते रहिए, यानी कि यूनिक सवाल लेकर के आते रहिए, ताकि मैं आ, उनके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बना करके सभी डाउट आपके क्लियर कर दूं और फिर आपको आगे ज्वाइनिंग करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े।
साथ ही एक सवाल मेरे ही मन में है कि आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, जो कि है आपका कि अप्रेंटिस के क्या फ़ायदे हैं। वैसे तो इसके बारे में बहुत सारी वीडियो है, बट अगर आप लेटेस्ट जानना चाहते हो कि इसमें अप्रेंटिस के क्या फ़ायदे होते हैं, क्यों होते हैं और कैसे होते हैं, तो ये जानकारी अगर आप चाहते हैं उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। बस आपको कमेंट करके कहना है कि सर हमें यहाँ इसके बारे में जानकारी चाहिए, नेक्स्ट वीडियो इसी के ऊपर आ जाएगी। तो दोस्तों बस यही थी आपकी ONGC Apprentice भर्ती 2020 सैलरी के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने YouTube channel GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे। और साथ ही अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो ये वीडियो वॉच करके अप्लाई कर लीजिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी फॉर्म को भरने में। जय हिंद दोस्तों।